नमस्कार, डायलॉग एट डीडी न्यूज कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। तीन साल मोदी सरकार और इन तीन सालों में खास तौर से युवाओं की जो उम्मीदें हैं, जो आकांक्षाएं हैं, उनको कितनी परवाज मिली है। युवाओं के लिए क्या कुछ ऐसे कार्यक्रम चलाए गए हैं, कितने उन्हें अवसर दिए गए हैं जिससे वो आगे बढ़ सकें, क्योंकि न्यू इंडिया जाहिर है नया भारत, उसका निर्माण और उस निर्माण की जिम्मेदारी हमारे युवाओं युवाओं के हाथों में है, उनके कंधों पर है। तो युवाओं में अगर हम बात करें तो जाहिर है शिक्षा और रोजगार और उद्यम एक बहुत बड़ी चुनौती है हमारे सामने जिसे हमें पूरा करना है। और देखना यह है कि इन तीन सालों में आखिर हमने इसे कहाँ तक अचीव किया। युवाओं में जाहिर है जब बात करते हैं तो खेल की बात भी होती है, खेलों से हमारा युवा जुड़ा हुआ है। खेलों में आखिर कितनी कुछ प्रगति हो रही है, क्या कुछ ऐसे काम हो रहे हैं जिससे इन युवाओं को एक नई परवाज मिल सके, आज इसी बारे में हम चर्चा करेंगे। और इस चर्चा में हमेशा की तरह हमारे साथ यहाँ पर जनता जनार्दन है, हमारे पैनलिस्ट हैं जो कि इस कार्यक्रम में अपने सवाल पूछेंगे सीधे केंद्रीय मंत्री जो कि आज हमारे साथ इस कार्यक्रम में शामिल हुए हैं। आइए उनका परिचय सबसे पहले आपसे करा दें। हमारे साथ Rajiv Pratap Rudy जी हैं जो कि केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है रूडी जी। जाहिर है लोग बहुत सारे सवालों के साथ तैयार होंगे, लेकिन आ, हम शुरुआत करेंगे आपसे ही जानना चाहेंगे कि इन तीन सालों में एक बहुत बड़ा एक काम आपके जिम्मे सौंपा गया और वो कौशल विकास का था। 2022 तक कहते हैं कि 40 करोड़ लोगों को हमें कौशल विकास से जोड़ देना है, इतना बड़ा काम है। ये बताइए कि इन तीन सालों में क्या कुछ हम अचीव कर पाए हैं।
देखिए, आपने जो विषय उठाया, ये 40 करोड़ की जब आंकड़ों को हम उपयोग करते हैं तो मूलतः 40 करोड़ लोग जो असंगठित क्षेत्र में काम कर रहे हैं उनको कौशल किस तरह से उपलब्ध कराए उसके बारे में।
जी। हम्म।
लेकिन आज जो हमारे पास चुनौती है, जो एक मिलियन दस लाख लोग वर्कफोर्स में प्रत्येक माह जो ज्वाइन कर रहे हैं, उनके स्किलिंग की क्या तैयारी की जाए। और ऐसा नहीं है कि इस मंत्रालय के आने के पहले कोई देश में स्किलिंग का काम नहीं हो रहा था, स्किलिंग का काम हो रहा था, लेकिन सब अपने अपने तरीके से अपने अपने रास्ता ढूंढ करके। और एक बार फिर मैं कहना कहना चाहूँगा कि ये मंत्रालय देश के प्रधानमंत्री ने अपनी कलम से बनाया है। इस देश में इस मंत्रालय का गठन आज से ढाई वर्ष, मेरा तीन वर्ष नहीं है, ढाई वर्ष पूर्व हुआ है। हमारे लिए और माननीय प्रधानमंत्री जी का ऐसा मानना है कि अभी तक हम लोगों ने शिक्षा केंद्रित हर कुछ किया है, लेकिन 10 वर्ष की स्कूली शिक्षा ज़रूरी है, 12 साल की स्कूली शिक्षा ज़रूरी है, लेकिन हो सकता है 10 साल की स्कूली शिक्षा या 12 साल की स्कूली शिक्षा आपको रोजगार के लायक ना बनाए, लेकिन 10 साल की स्कूली शिक्षा के साथ अगर 10 हफ्ते की ट्रेनिंग हो जाए या 12 साल की स्कूली शिक्षा के साथ 12 हफ्ते की ट्रेनिंग हो जाए तो आप रोजगार के लायक हो सकते हैं। और जो हमारा लक्ष्य है वो एंट्री लेवल जॉब्स जो उद्योग कहता है कि भाई हमें कैमरामैन चाहिए, हमें हमें स्क्रीन प्रिंटर चाहिए, हमें बुके सजाने वाला चाहिए, हमें इस टेंट हाउस में अच्छे से टेबल सजाने वाला चाहिए, हमें अच्छे एक छोटी लड़की चाहिए जो मेरे घर में ब्यूटिशियन का काम कर सके, हमें एक अच्छा ड्राइवर चाहिए, हमें एक अच्छा हाउस कीपर चाहिए, हमें एक अच्छा हाउस हेल्प चाहिए। आज तक भारत के पूरे व्यवस्था में ये अनौपचारिक रूप से रूप से लोग सीखते थे और काम करते थे। आज अगर हम इस स्टूडियो में बैठे हैं तो अगर आप यहाँ देखें, जो कैमरामैन है, जो लाइट्स जिन्होंने फिक्स की है, जिन्होंने स्टूडियो को सजाया है, जिन्होंने ये स्टेज बनाया है, जिसने एलसीडी स्क्रीन लगाया है, और जो आप लोगों को आने से पहले जिसने ब्यूटिशियन का काम किया, आपको सुंदर दिखे यहाँ किया है, जो जिन लोगों ने ये स्क्रीन लगाया है, जिसने ये सब वैसे जो लोग ड्राइवर आपको यहाँ तक लेके आए, ये सब वैसे लोग हैं जो कौशल प्राप्त व्यक्ति हैं, लेकिन कभी भी हम लोगों ने ये महत्व समझा ही नहीं कि इस व्यक्ति को भी ट्रेनिंग की आवश्यकता है। और उन लोगों को ट्रेन करने के लिए वो ट्रेनिंग क्या हो, किसके लिए हो, ट्रेनिंग का स्वरूप क्या हो, उसका कोर्स क्या हो, उसका करिकुलम क्या हो, पढ़ाने वाले का क्वालिफिकेशन क्या हो, और अगर उसे पढ़ाए तो उसके बाद उस पढ़ने के बाद उसका असेसमेंट कैसा हो, और असेसमेंट के बाद सर्टिफिकेशन इतना मजबूत हो कि जो भी उसे अपने घर में या अपने फैक्ट्री में या अपने अस्पताल में या अपने होटल में रखना चाहे तो उसको पता हो कि ये इस गुणवत्ता वाला व्यक्ति है जिसको हम अपने यहाँ एम्प्लॉयमेंट दे सकते हैं। तो इसका परिभाषा आखिर अगर 400 मिलियन लोगों को करना हो, 40 करोड़ को, और देश में निरंतर प्रत्येक माह एक मिलियन लोगों को करना हो, तो एक मानक तो होना चाहिए। माननीय प्रधानमंत्री जी को ये जानकारी थी कि भारत सरकार के 25-26 मंत्रालय 50 योजनाओं के तहत 50 विभागों में स्किलिंग का काम, जब जब जिस मंत्रालय को लगा कि हमें यहाँ स्किल्स की जरूरत है तो उन्होंने एक योजना शुरू की। लेकिन अब हम लोगों ने कम से कम दो वर्ष के भीतर एक मानक बना दिया, आप करना चाहे करें, राज्यों को भी मानक मिल चुका है कि अगर हम स्किल्स क्वालिफिकेशंस अगर करना है तो क्या होना चाहिए, किस तरह से ट्रेनिंग होना चाहिए। तो अब we have been able to establish a complete ecosystem and now it's a time to deliver. People are coming out. आज हम आज के तारीख में हम एक करोड़ ऐसे बच्चों को ट्रेनिंग दे रहे हैं। अब ट्रेनिंग का स्वरूप क्या है, किस तरह से समाज में उसका उपयोग है, आप जैसे जैसे सवाल पूछेंगे मैं एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन एक छोटा सा उदाहरण, गांव देहात में एक छोटी सी बच्ची घर में होती है, आप देखिएगा आईने के साथ जाती है, वो अपने आप को सजाती है, उसकी माँ उसकी चोटी बनाती है, क्लिप लगाती है, उससे भी सुंदर दिखना, वो भी चाहती है हम सुंदर दिखें। गरीब की भी बेटी हो जो अपने अपने पिताजी को खेत में आ, खाना पहुंचाने जाती है, या कोई गरीब की भी बेटी हो चाहे वो सजना चाहती है। गांव में भी ऐसे लोग हैं जो सीखना चाहते हैं ब्यूटिशियन। दो महीने का कोर्स, ब्राउज का, मैनिक्योर, पेडिक्योर, पता नहीं और क्या क्या होता है।
जी।
और अगर आप तीन महीने की ट्रेनिंग दे दें, वो लड़की गांव से आती है, थोड़ी बहुत अंग्रेजी जान जाए, थोड़े आईब्रोज पेंसिल्स का नाम जान जाए, शेड्स जान जाए, बाल के बारे में थोड़ा जान जाए, हेयर कर्लर कैसे यूज़ करते हैं, स्टीम कैसे करते हैं, फेस मसाज कैसे करते हैं, वो लड़की अपने गांव में जाती है, अपने परिवार को पहले सजाना सीखती है, फिर भाभी से, चाची से सौ दो सौ रुपया लेकर के अपना बिजनेस जमाना शुरू करती है।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी। हम्म। जी।
गांव को खबर मिलता है, गांव वाले उसके घर में आने लगते हैं, आईना लगाती है, कुर्सी लगाती है। और जब शादी ब्याह लगन, हम बिहार से हैं इसलिए ब्याह और लगन कहते हैं, वहाँ उस समय गांव की बहन को सजाने में घर वाले उसको 25 से तीस हजार रुपए की कमाई हो जाती है।
मदद करती है। रुडी जी, जी, रूडी जी,
तो ये ये प्रोफेशनली अगर किया, अभी तो हो ही रहा है, लेकिन अब हम लोग इसको स्वरूप दे रहे हैं।
जी, बिल्कुल। जी, जी।
एक छोटा उदाहरण, ऐसे आपको हजारों उदाहरण में दे सकता हूं।
जी रूडी जी, ये तो आपने बात की, जाहिर है एक उदाहरण भी आपने देके समझा, लेकिन हम जानते हैं कि स्किल ऐसी चीज़ है जो वक्त के साथ बहुत तेज़ी से बदलती रहती है चीज़ें। आज जिस स्किल, स्किलिंग की जिसकी ज़रूरत है, हो सकता है दो साल बाद, चार साल बाद वो न रहे, तो नए नए क्षेत्र उसमें जुड़ते रहते हैं।
देखिए देखिए आप जो विषय पर भारत में आज तक कौशल शिक्षा के साथ छिपा हुआ था, जो शिक्षित है उसको मानते थे कि सब गुण है, और कौशल प्राप्त आदमी के बारे में कोई पहचान नहीं थी।
जी।
ये तो माननीय प्रधानमंत्री ने अलग मंत्रालय बना करके देश में कौशल की पहचान की परिभाषा बना दी है। आप जो फ्यूचर स्किल्स के बारे में कहते हैं, मैं इसको यहीं थाम दूंगा। मेरे लिए तो चुनौती है कि जिस गांव में काम करने वाला, खेत में लड़का जिसकी आमदनी दो हज़ार रुपये है, अगर उसको हम कौशल दिला करके ट्रैक्टर चलाने का और गांव में अगर मोबाइल रिपेयर करने का सिखा दे तो उसकी आमदनी पंद्रह हज़ार हो जाए, ये मेरा है। तो future skills is a highly technical word जो किताबों में पढ़ते हैं, अभी हमारे लिए वो चुनौती नहीं है। अभी हमारे लिए एंट्री लेवल पर किस प्रकार से काम करेंगे, किस प्रकार से इंडस्ट्री को जरूरत है।
ओके।
आज इस देश में 18 लाख इंजीनियरिंग के सीट्स है, 18 लाख इंजीनियरिंग सीट्स में 8 लाख इंजीनियरिंग सीट्स खाली हैं। क्यों? इंजीनियर निकलने के बाद उसके पास रोजगार नहीं, उसे भी 15,000 की नौकरी मिल रही है, क्योंकि इंडस्ट्री कह रहा है भाई मैं आपको रखूंगा कहां, आपको तो पता ही नहीं है। तो ये अपने आप में to provide and train for skills is the biggest challenge. Future skills is important, but अभी हम उसके बारे में कि रोबोटिक्स का क्या होगा, कंप्यूटराइजेशन से क्या होगा, ये अभी हमारे लिए चुनौती नहीं है। पहले तो एंट्री लेवल का जो हमारा प्रशिक्षण है उसको कर ले।
अ, एक सवाल और यहाँ पर कि अ, अक्सर हमने देखा है कि जो गांव में बैठा है युवक, ख़ास तौर से उसकी भी बात हम करें, अ, उसको पता नहीं चलता, उसे मालूम नहीं है। इवन शहरों में भी हमने देखा है, घरों में जो लोग काम करते हैं उनसे आप पूछिए कि आप Skill development का कोई कोर्स करना चाहें, कहें कहाँ होता है, कब होता है, उन्हें मालूम नहीं है।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा सवाल है।
जी।
किसी से स्कूल में पूछिए, किसी गांव में आ, कि अपने बच्चे किसी गरीब से ही पूछिए, तो गांव में हाँ प्राइमरी स्कूल है, मिडिल स्कूल है, क्वालिटी जो भी हो उनको पता है स्कूल है।
जी जी।
सड़सठ वर्ष से आप इस देश में स्कूल और प्राथमिक विद्यालय और मध्य विद्यालय बना रहे हैं।
यही काम उस मध्य विद्यालय में अगर स्किलिंग विद्यालय बनाते होते तो शायद ये पूछने की जरूरत ही नहीं पड़ती अड़सठ साल के बाद कि स्किलिंग कहाँ है। ये काम तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने ढाई वर्ष शुरू किया और शुक्र मनाइए कि एक प्रधानमंत्री इस देश में आए जिन्होंने कहा कि इसको स्ट्रक्चर्ड रूप देंगे, एक मंत्रालय बनाया, एक मंत्री को बैठाया, अपना विचार दिया और इस मंत्रालय का वो स्वयं एक एक चीज वो स्वयं देखते हैं, एक एक जानकारी होती है। क्योंकि इस देश में अगर सचमुच रोजगार दिलवाना है नौजवानों को रोजगार, लोग कहता है नौकरी कहाँ है साहब, नौकरी तो इतना है, लोग कहाँ हैं कौशल प्राप्त है।
लोग कहाँ, सही बात
ये बिल्कुल देश में जो लोग कहते हैं ना, जो अंग्रेजी बोल करके ये लोग समझाना चाहते हैं where is the job, where is the growth, आप मेरे पास आके बैठ जाइए।
ji, हम्म हम्म,
मुझे तो लोग कह रहे हैं कि साहब मुझे रिटेल में सवा करोड़ बच्चों की जरूरत है, कंस्ट्रक्शन में तीन करोड़ लोग, अब बार बेंडर, इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर की इतनी बड़ी, अच्छा वॉलपेपर लगाने वाला इस देश में नहीं है, तो ह्यूज डिमांड है, लेकिन उसकी, उसको बेचारी को पता ही नहीं है कि मैं क्या कर सकता हूं।
सही बात है, सही।
इसलिए जॉब्स आर इन प्लेंटी और इस सरकार में तो जॉब्स बहुत ही क्रिएट हो गए हैं।
जी,
हमें तो चुनौती है कि मैं कैसे ट्रेन करके उनको उस दरवाजे तक पहुंचाऊं, ये मेरे लिए चैलेंज है।
उनको पहुंचाओ।
So when people talk about jobs, we have huge jobs.
जी आ, जी
और भारत सिर्फ भारत की बात नहीं कर रहा है, भारत दुनिया का कौशल केंद्र बनेगा, इसकी हम बात कर रहे हैं और ये लक्ष्य है देश के प्रधानमंत्री।
जी, वैश्विक हब बनाना चाहते हैं। हमारे साथ रूडी जी यहाँ जयंतो दास जी बैठे हुए हैं जो कि आर्थिक विश्लेषक हैं और पैन इंडिया स्किलिंग सिखाते हैं और खासतौर से नॉर्थ ईस्ट में काफ़ी ट्रेन कर रहे हैं। जयंतो जी पूछिए अपना सवाल।
Uh, सबसे पहले सवाल मेरा ये है मंत्री जी, हम लोग मिजोरम में फॉर एग्जांपल, मैं नॉर्थ ईस्ट का खास करके बात ये यहाँ करना चाहूँगा बिकॉज काफ़ी सारे हम सारे दिल्ली से हैं, मेरा भी दिल्ली में सेंटर है, पैन इंडिया और जगह में सेंटर है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट में मिजोरम में, और आप उसके बारे में we are very happy and grateful, आपने ट्वीट भी किए हमारा सक्सेस स्टोरी। मिजोरम में एक सेंटर है हमारा जो एक किलोमीटर दूर है बर्मा बॉर्डर, आइजॉल जो कैपिटल है उससे 16 घंटा रास्ते में जाना पड़ता है। वहाँ पे हम लोग साढ़े छः सौ बच्चे हॉस्पिटैलिटी में ट्रेन किए पी एम के वी वन के दौरान, और आज का तारीख में साढ़े चार सौ बच्चे एम्प्लॉयड है, which completely vindicates your story of saying that placements बहुत अवेलेबल है, हमें पहुंचाना है। तो मेन चुनौती वहाँ पे ऐसे है, आज का तारीख में जो नया पी एम के के दौरान जो आप लोग आई टी एनेबल जो सिस्टम्स आपने इंट्रोड्यूस किए which is excellent for the mainland, लेकिन नॉर्थ ईस्ट में सर ऐसे काफ़ी सारे जगह है जहाँ पे ब्रॉडबैंड भूल जाइए, डेटा भूल जाइए, वॉइस तक नहीं पहुँच।
ये देश में अगर साल भर में प्रत्येक वर्ष दो साल तीन साल के भीतर सवा करोड़, तो we have to have a system. क्षमा कीजिए, पिछली सरकारों में भी स्किलिंग का काम हो रहा था, लेकिन इसकी बदनामी बड़ी हो गई थी और हमारे लिए आने के बाद सबसे बड़ी चुनौती थी कि आखिर इसमें रास्ता है। So we have created a structured format for overall system to have a transparency, how to get into that, how to train people, how to get certified, how to take the money on behalf. तो थोड़ी कड़ाई हमने की है। जहां तक ऐसे रीजन्स हैं जहां पर you require a special audit और a special support, we have special projects, we can definitely consider. We have kept a space for such places which are full of challenge. So all those who are in the skilling sector, if you are a Bru tribe का हम लोग कर रहे हैं, इस तरह से बहुत ही आदिवासी क्षेत्र में जहां स्ट्रक्चर्ड मकान ही नहीं हो, झोपड़ियां ही हो और वहां गरीबों को कुछ लाभ पहुंचाना है बैम्बू ट्रेनिंग का, तो we have kept some that's called under special projects.
हमारे साथ यहाँ मीनाक्षी बत्रा जी हैं जो कि सीईओ हैं और चैरिटीज एड फाउंडेशन चलाती हैं। आप बताइए आपका क्या सवाल है मंत्री जी से?
पढ़ाई होने के बाद, स्किलिंग होने के बाद, एम्प्लॉयबिलिटी ट्रेनिंग पे हम लोग काफ़ी फोकस करते हैं, जिसमें कि language skills, life skills, computers as a as a so मेरा ये आ, सवाल है कि ये हम एक लेवल पे कर रहे हैं, सीएसआर के साथ जुड़ के कर रहे हैं, कॉरपोरेट्स को इनसे काफ़ी फ़ायदा हो रहा है, काफ़ी एब्जॉर्प्शन अच्छी हो जाती है, 99% तक एम्प्लॉयबल उसमें हो जाता है उनका रिक्रूटमेंट, पर इसको हम स्केल पे कैसे ले जा सकते हैं?
देखिए, I got your point. नहीं नहीं, आप, आप, आप जो कह रही हैं, you are making a small effort somewhere. आपको अंदाजा नहीं है कि हम लोगों ने कितने बड़े पैमाने पर यह देश भर में शुरू कर दिया है।
हम्म।
ये जितने प्रधानमंत्री कौशल केंद्र हैं, they are the places where we are benchmarking in every district what kind of skilling should be there, what is the benchmark, how they have to perform, how. और हर बच्चे को जिस पर हम सीएसआर से भी नहीं पैसे ले रहे हैं, सरकार, देश की सरकार और माननीय प्रधानमंत्री ने जब ये मंत्रालय शुरू हुआ था तो करोड़ रुपया भी बजट नहीं था। आज माननीय प्रधानमंत्री जी का इतना कन्विक्शन है इस मंत्रालय के प्रति कि the total fund allocation is to the tune of 30,000 crores. But the question is, 30,000 crores cannot be fitted away. It's a commitment that we'll spend. I have to devise an ecosystem which actually we are able to deliver and get an outcome. आपने कहा स्केल कैसे कर रहे हैं, हम लोगों ने हमारे लिए चुनौती था to put an ecosystem in place जहां स्केल करें। तो 500 जिलाओं में प्रत्येक संसदीय क्षेत्र जिला में हम लोग प्रधानमंत्री कौशल केंद्र की स्थापना, जो बेंचमार्क है, वो मेन सेंटर्स हैं जहां शॉर्ट टर्म स्केलिंग चल रहा है, और पूरे जिले में स्पोक्स बनाने का हमारा प्रोग्राम है कि स्पोक्स बने, छोटे छोटे सेंटर जो इससे टैग्ड हो। फिर रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग, जो लोग पहले से अनुभव है कारपेंट्री का, प्लम्बिंग का, शेफ का, ये सब का, उसको उस सेंटर पर लाके ट्रेनिंग देने की बात कर रहे हैं। फिर इसके अलावा और भी जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के साथ आइसोलेटेड सेंटर्स हैं, उसमें भी, उसमें हम लोगों ने एकदम मैंडेटरी कर दिया कि 70% एम्प्लॉयमेंट, सौ बच्चे का ट्रेन हो रहे हैं बिकॉज पैसे सरकार दे रही है, 70 बच्चे को तो आपको एम्प्लॉयमेंट में क्या होगा, या तो वो बच्चा अप्रेंटिस के रूप में किसी फैक्ट्री में जाए, या वो फिर अपना एंटरप्राइज है, कहीं से बैंक लोन लेके, बैंक लोन लेके अपना काम शुरू करे, या फिर वेज एम्प्लॉयमेंट में जाए। ये तीनों में से कोई भी अगर करता है तो उसे हम एम्प्लॉयड मानते हैं, प्लेस्ड मानते हैं।
जी।
और उसके लिए short term skilling, soft computers उसे समझना, खोलना, देखना, वर्ड यूज करना, पेंट ब्रश यूज करना, ये सिखाएंगे। उसे क्लासरूम में 100 सेंटेंस अंग्रेजी का, good morning sir, good afternoon sir, how how was the day sir, जिस भी लैंग्वेज का, उसकी ग्रूमिंग, उसकी पर्सनालिटी, उस, ये सब is an integrated part now.
Ji.
International skill centres जहां उसको pre depar pre departure orientation training, विदेश में जाने से पहले उसको पासपोर्ट बनाना, उस पासपोर्ट का तरीका सीखना, विदेश में जाने के बाद एम्बेसी से कांटेक्ट करना, उसको अपने कंपनी का डिटेल्स देना, उस देश का कानून समझना, लेफ्ट हैंड ड्राइव है कि इस देश में राइट हैंड ड्राइव है, ताकि ये बच्चा जब वहां जाए तो बिल्कुल फंस ना जाए। हर तरह के अब हर इकोसिस्टम में काम शुरू हो चुका है। अब मुझे अगर आप तुलना करेंगे वो उन मंत्रालय से जो साठ साल से है तो मेरे लिए कठिनाई है, लेकिन ढाई साल के कार्य अवधि का क्या क्या हमने किया वो अब दिखते, और आप सब बैठ के इतनी आपने जो बताया, आपने बताया, आप इसलिए ये बातें कह रही हैं कि कहीं ना कहीं इकोसिस्टम इसका बज आ चुका है।
बिल्कुल जी। रूडी जी, एक बात और बताइए, वैसे तो मतलब सीधे सीधे आपसे नहीं जुड़ती, सोच से जुड़ती है कि लोगों की सोच को बदलना भी ज़रूरी है। अक्सर माँ बाप क्या कहते हैं, अपने बच्चे को डॉक्टर बनाएंगे, अपने बच्चे को इंजीनियर बनाएंगे, कोई बच्चे कोई अपने बच्चे को स्किल सिखा के उसे नौकरी के लिए तैयार, इसके ये जो मानसिकता है उसे आप कैसे बदलेंगे?
नहीं, इसके पीछे का, इसके पीछे का नहीं नीलम जी, इस, नहीं नहीं, इसके पीछे तो नीतियां हैं ना सरकार की, और नीतियां कैसी रही हैं आप सब, ये पूरा देश अभी सुन रहा है। ये तो non academic short term skilling की बात आप लोगों ने सवाल किए, जो बच्चे पढ़े लिखे नहीं हैं, बच्चे गरीब है, एक तरफ है जो बच्चे आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं।
हाँ बिल्कुल। हम्म
आपने आईटीआई का नाम सुना होगा, डीजीटी ट्रेनिंग, एनसीवीटी का सर्टिफिकेट, पिछले साठ साल से ये इंस्टीट्यूट्स हैं, आईटीआईज आप देखते होंगे, उनकी स्थिति बहुतों की बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी उसमें कई अच्छे भी हैं।
हम्म
तेईस लाख बच्चे उसमें एनरोल होते हैं प्रत्येक वर्ष, और आठवीं के बाद दो साल का कोर्स आप कर सकते हैं आईटीआई का, या फिर दसवीं का, दसवीं में जाके दो साल का कोर्स कर सकते हैं। ये देश में पहले सरकारें नहीं रही हैं, इस देश में पहले प्रधानमंत्री नहीं रहे हैं, इस पहले देश में कोई मंत्री नहीं रहा है। तेईस लाख बच्चे प्रत्येक साल ये इम्तिहान पास करते हैं, ना उनको दसवीं की मान्यता है, ना उनको बारहवीं की मान्यता है। ये कौन सा अपराध है इन बच्चों को जो आईटीआई करने जाए वो भविष्य में कोई आगे की पढ़ाई नहीं कर सकता है, किसी स्टेट का एग्जाम नहीं दे सकता है, वो आगे बीए बीएससी नहीं कर सकता है। पहली बार इस सरकार ने अड़सठ साल के बाद इन बच्चों को मैट्रिकुलेशन और प्लस टू का इक्विवेलेंस दिया है, ताकि वो बच्चे निकल करके आने वाले दिनों में रास्ता बढ़ सके।
आगे बढ़ना चाहे तो बढ़ सके। हम्म जी।
ऐसा किसी ने किया ही नहीं था। हम लोग अभी एनआईओएस एग्जाम करा रहे हैं, उसका एक सब्जेक्ट और दे करके, और आने वाले दिनों में एनसीवीटी डीजीटी अपना बोर्ड बनाएगी और सीबीएसई के तरह, आईसीएसई के तरह, केंद्रीय विद्यालयों में जैसे होता है, ये भी बच्चे आईटीआई का परीक्षा दे सकते हैं।
जी। जी, कहने का मतलब शायद ये है, हर व्यक्ति आज चाहता है, उसकी बड़ी एस्पिरेशन है, वो चाहता है वो एक इज्जतदार ज़िंदगी जिए, वो चाहता है कि वो चाहे छोटी सी स्किल भी सीखे तब भी उसकी इज्जत हो, लोग उसे माने, लोग उसे इज्जत दें, ये एक बहुत बड़ी चीज़ है।
Is it not a reform?
तो ये जो एक वर्क कल्चर है, ख़ासतौर से जो हमारे नियोक्ता हैं, जो आपको हायर करते हैं, उनकी पॉलिसीज़ में भी कहीं ना कहीं हमें देखना पड़ेगा कि इन लोगों को जहां काम मिल रहा है क्या वो वहां पर एक सम्मानजनक ज़िंदगी जी रहे हैं कि नहीं है।
देखिए वो तो आप आ, ये तो समाज जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे, आ, और अगर आ, आप किसी टैक्सी में आज ओला और उबर को तीन लाख ड्राइवरों की ज़रूरत है, महिलाओं की भी ज़रूरत है, ड्राइवर हैं, औसतन चालीस पचास हज़ार रुपया कमा सकते हैं, लेकिन उनको ऐसे ड्राइवर नहीं चाहिए ना, उसको ड्राइवर चाहिए जिसका प्रॉपर लाइसेंस हो, दो चार लाइन उसको ग्रीट करना हिंदी और अंग्रेजी में अच्छी तरह से आए, गाड़ी में बैठने वाले पैसेंजर उसे पूछ सके कि भाई आपका, आपकी यात्रा कैसी थी, हाउ वाज योर डे, जरूरत पड़ा तो बॉटल का पानी रखे हुए है, वो उसको पिलाया।
जी। हम्म
जरूरत पड़ा तो थोड़ा एडवांस्ड वर्जन में लोग नैपकिन भी ऑफर कर देते हैं, हाँ, और और नहीं और भी हो।
फूल भी देते हैं। हाँ।
और जब वो जाए तो जीपीएस पर एड्रेस पूछ करके जीपीएस में डाल करके भाई आपको मैं सही पहुंचा दूंगा, उनको बार बार ना पूछे कि भाई कहाँ जाना है, कैसे जाना है, रास्ता बताइए, ये नहीं देखा है, कभी जीपीएस देख सके, नेविगेट कर सके।
जी जी। जी जी।
और जब वहां पहुंचे तो बोले साहब आपके पास I have a point of sale machine, जो प्रधानमंत्री जी कहते हैं पीओएस है हमारे पास, वो क्रेडिट कार्ड दे, उससे पैसे भी ले ले।
हम्म।
अगर वो व्यक्ति हो तो उसकी आमदनी चालीस हजार होगी और वो एस्पिरेशनल होगा।
हाँ,
एस्पिरेशनल तो तब होगा जब हम दोनों प्रोडक्ट और कस्टमर दोनों को मैच करें ना, तो ये बड़ा जरूरी है और आस्ते आस्ते हो रहा है।
हम्म, बिल्कुल।
देखिए हमारी सरकार का कमिटमेंट, हमारी सरकार का कमिटमेंट ही गरीब, किसान, मजदूर, नौजवान, बेरोजगार और ऐसे छोटे लोग।
जी, कहने का मतलब देखिए ना, विदेशों में आप देखें तो हाँ। हाँ जी बिल्कुल
हम हम हमारा the narrative of this government has changed. आप ठीक है पहले भी सरकारें होंगी, लेकिन अब की सरकार का कमिटमेंट हंड्रेड परसेंट गरीब है, चाहे जो भी जैसा भी जिस मंत्रालय में हो, सब मंत्रियों का कमिटमेंट और सर्वश्रेष्ठ कमिटमेंट एक तरफ एक तरफ माननीय प्रधानमंत्री जी का है जो स्ट्रक्चर्ड वे में गरीबों को पहुंचना है। अंतिम पच्चीस करोड़ लोग, बैंक खाता, इट्स एस्पिरेशनल साहब। मेरे पास बैंक का खाता हो, मैं बैंक में जाके खड़ा हूं, जो पच्चीस करोड़ लोगों के, ये एस्पिरेशनल है ना।
बिल्कुल।
दिस इज हाउ मेरा मेरा अपना क्रेडिट कार्ड हो, मेरा आईफोन पर मेरा अकाउंट हो, तो ये ये एस्पिरेशनल है।
जी। हम्म, बिल्कुल।
We are putting things in the system which is making you aspirational. All these are aspirational.
जी, और ये व्यवस्था का हिस्सा किस प्रकार से बन रही हैं इसकी हमने चर्चा की, आगे भी करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। डायलॉग एट डीडी न्यूज, हमारे साथ इस समय Rajiv Pratap Rudy जी हैं। बातचीत चलती रहेगी, सवाल चलते रहेंगे छोटे से ब्रेक के बाद। आप बने रहिए डीडी न्यूज पर।
प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना ने हम गांव वालों के लिए तरक्की के रास्ते खोल दिए।
सड़क के गड्ढों की फोटो खींच रहे हो? कोई खास बात है क्या?
अरे काका, मेरे मोबाइल फोन में मेरी सड़क ऐप है, जिससे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क से जुड़ी कोई भी जानकारी सरकार तक भेजी जा सकती है। सड़क से जुड़े सुझाव या शिकायत पर सरकार वाजिब कार्यवाही करती है।
प्रधानमंत्री ग्राम सड़क से जुड़ी कोई भी बात, मेरी सड़क एंड्रॉयड ऐप अब हर पल मेरे साथ।
स्वच्छ पानी तो आपने पी लिया, लेकिन यहां स्वच्छता रखना किसकी जिम्मेदारी है? चिप्स तो इन्होंने खाया, पर यह खाली पैकेट किसकी जिम्मेदारी है? सही सामान तो मिल गया और खाली पैकेट, यह किसकी जिम्मेदारी है? समझदार ग्राहक न सिर्फ सही सामान खरीदता है, बल्कि अपने कचरे का सही निपटान भी करता है। आप भी समझदार ग्राहक बनिए और स्वच्छ भारत का सपना सच कीजिए।
जागो ग्राहक जागो।
दीदी, सरला प्रेग्नेंट है, डिलीवरी के लिए आने वाली है।
हम्म? क्या बात कर रही है? रखेगी कहाँ?
सुरेश सोच रहे हैं कि नया घर ले ले, दो रूम वाला।
अच्छा, कब शिफ्ट हो रही है?
नहीं दीदी, वो लोन वोन का चक्कर है। कहते हैं कि लोन तो मिल जाएगी, पर ब्याज की रकम कैसे भरेंगे?
सुरेश को बोल के घर ले ले, ब्याज की चिंता करेगी सरकार।
अब किसी भी बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी से लिए गए घर के लोन के ब्याज दर पर रियायती सब्सिडी देगी भारत सरकार, ताकि घर होगा बड़ा और ईएमआई छोटी। इस योजना का लाभ आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, निम्न आय वर्ग और अब मध्यम आय वर्ग के लोग भी उठा सकते हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी, सबका सपना घर हो अपना। अधिक जानकारी के लिए अपने निकटतम बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी से संपर्क करें या डायल करें one eight double zero double one double three double seven या सिक्स वन सिक्स थ्री।
मेरे गाँव की लड़की रानी है ना, वो इस साल छठी में पहुँच गई।
और वो बबलू कितना बीमार रहता था बचपन में।
माँ बाप भले ही भूल जाएँ, पर मैं नहीं भूलती। कौन सा टीका लग चुका है, कौन सा टीका लगना है। अगर आपके परिवार में भी किसी बच्चे का टीकाकरण छूटा हुआ है तो मिशन इंद्रधनुष दे रहा है आपको एक और मौका। अधिक जानकारी के लिए निकट के स्वास्थ्य केंद्र, आशा दीदी या एएनएम बहन जी से संपर्क करें।
मिशन इंद्रधनुष।
जिंदगी इंद्रधनुष बनाए।
देश की हमारी आबादी युवा है, हम एक युवा देश हैं, नौजवानों का देश हैं हम। और अगर दुनिया के देशों को देखें तो उसके मुकाबले में जो युवा वर्कफोर्स हमारे देश में है वो किसी के पास आज की डेट में नहीं है। और इन युवाओं को किस तरह से चैनलाइज किया जा रहा है, किस प्रकार से वो कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, खास खास तौर पे कौशल विकास के क्षेत्र में और उद्यमिता के क्षेत्र में क्या कुछ हो रहा है, इस पर हम बात कर रहे हैं। हमारे साथ Rajiv Pratap Rudy जी हैं जो कि केंद्रीय मंत्री कौशल विकास और उद्यमिता, और हमारे साथ पैनलिस्ट और हमारे जनता जनार्दन के नुमाइंदे यहाँ बैठे हुए हैं जिनसे हम बात कर रहे हैं। और अगले सवाल के लिए हम चलेंगे, प्रीथा दत्त हमारे साथ हैं जो कि डायरेक्टर हैं प्रगति एम्पावरमेंट से आती हैं, अपने सवाल करेंगी। जी पूछिए रूडी जी से सवाल।
आज भी देश का युवा सरकारी नौकरी के लिए बहुत उसका एक, एक वो है अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव इज कि मेरे को गवर्नमेंट जॉब मिले। कहीं मेरे को लगता है ये कन्वर्जेंस भी हमें करना पड़ेगा, कम से कम एटलीस्ट स्किलिंग के खातिर कि आ, सरकारी नौकरी के लिए भी आपको स्किल सर्टिफिकेट जरूरी है। एक तो ये है।
हम्म
दूसरी है कि हमें मालूम है सिक्सटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट कोई भी आंकड़े ले लीजिए, इनफॉर्मल अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जॉब्स हैं। तो कहीं ना कहीं हमें लगता है ministry of labour and employment को भी इसके साथ जोड़ना पड़ेगा ताकि उनको कम से कम मिनिमम वेजेस मिले, सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट मिले। तो ये जो हमारा है अच्छी नौकरी, ये बात भी, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए।
आपने कहा ना कि सरकारी नौकरी के प्रति आकर्षण है और हमारे सर्टिफिकेट की मान्यता हो, हम लोगों ने इस काम को शुरू कर दिया है।
हम्म
और कई क्षेत्रों में अब फॉर एग्जांपल राष्ट्रपति भवन में एम्प्लॉइज रिक्रूट किए जाने थे।
अच्छा।
अब उनको अगर शेफ चाहिए तो फाइव स्टार होटल से तो शेफ लाएंगे नहीं, उनको शेफ लोअर लेवल पर चाहिए जो ट्रेन ट्रेंड हो, उनको गार्डनर चाहिए, उनको ड्राइवर्स चाहिए। तो फॉर्मल सर्टिफिकेशन की तो व्यवस्था पहली बार राष्ट्रपति भवन ने यह कहा कि we need NSQF certified people.
Very good.
और फिर वैसे लोग जो स्किलिंग सेंटर से शॉर्ट टर्म लेके गए, कम से कम अगर मुझे शेफ सेलेक्ट करना है तो 50 ऐसे करेंगे, उसमें सबसे अच्छा होगा उसको मैं सेलेक्ट कर लूंगा, तो कम से कम एक सेमी कुक्ड प्रोडक्ट तो है उनके पास। मुझे ड्राइवर 100 ट्रेन किए हुए हैं और मेरे पास है कि ये NSQF, तो एक मानक और गुणवत्ता के तहत ड्राइवर की ट्रेनिंग हुई, मैं उसमें से चुन लूंगा। मुझे बार्बर चाहिए, मुझे वॉशरमैन चाहिए, मुझे लॉन्ड्री मैन चाहिए। तो आखिर ये कहां होता था आज तक? अब ट्रेड्समैन आर्मी में ट्रेड्समैन होते हैं, कई सारे कर्मचारी होते हैं जो फौजी फौजी होते हैं, लेकिन उनका काम सपोर्ट का होता है। अब उसके लिए पहले उसे फौजी बहाल करते हैं, फिर उसको कहते हैं कि तुम ये काम करो। कहता है साहब मैं तो फौज में बहाल हुआ था, उस दिन मैंने अप्लाई कर दिया था इस काम के लिए वॉशरमैन के, लेकिन मैं इस काम के लायक तो हूं नहीं, मैं तो इससे बेटर हूं। तो पहले से ही अगर अब आर्म्ड फोर्सेस भी ये करने वाला है कि NSQF trained लोगों को हम लेंगे ताकि उनमें से जो उस काम को समझता हो, ताकि मेरी वो ट्रेनिंग की अवधि भी बच जाए और मुझे एक फिनिश्ड प्रोडक्ट भी मिल जाए। So we are working in this direction in a very fast track and I am sure in times to come we'll be able to do it. But it's it started for the first time in this country and it will take a while. For example, Patna में इंटेलिजेंस ब्यूरो की ऑफिस है, सात वैकेंसीज थे और सात वैकेंसीज के लिए साठ हजार ड्राइवरों ने अप्लाई किया। अब तो कोई भी जिसके पास लाइसेंस से करे, तो एक बार अगर क्वालिफाइड व्यक्ति हो, then at least you will have a screened product to choose the best. So this ecosystem is coming. दूसरी चुनौती हमारे लिए सबसे बड़ी है कि हमारे पास ट्रेनर्स नहीं है, क्योंकि इस इकोसिस्टम में काम नहीं करते थे। तो देश में पहली बार आर्मी के साथ, आर्म फोर्सेस के साथ we have tied up with them, और साठ हजार जेसीओ एंड बिलव फौजी 20 साल की सेवा के बाद रिटायर करते हैं। अब उनको हम लोगों ने, अब हमारी पार्टनरशिप हुई है और इस इस तरह के फौजी जो छह महीने के भीतर रिटायर करने हैं, उनको अपने अपने यूनिट में उनसे काउंसलिंग की जाती है, उनको वापस भेज दिया जाता है और वहां अपने अपने ट्रेड में जिसमें उनकी प्रोफिशिएंसी है उसकी ट्रेनिंग लेकर के वो बाहर आते हैं और डे वन में या तो वो अप्रेंटिस के रूप में निकलते हैं, ट्रेनर हो जाते हैं, एसेसर हो जाते हैं, या फिर अपना काम शुरू कर देते हैं, या फिर वेज एम्प्लॉयमेंट में जाते हैं। दुनिया में जो फौज के साथ हमारी पार्टनरशिप हुई है, शायद भारत में आर्म्ड फोर्सेस के साथ, चाहे वो नेवी हो, एयरफोर्स हो, आर्मी हो, इतना बड़ा पार्टनरशिप नहीं हुआ जो स्किल के माध्यम से कर। तो हर क्षेत्र में हम लोग कहीं ना कहीं एंगेज कर रहे हैं। स्पोर्ट्स मिनिस्टर साहब हैं, इनके साथ स्पोर्ट्स में एंगेज कर रहे हैं और एक बड़ा क्यूपीज का, नॉसेस का स्ट्रक्चर बना रहे हैं। तो हम हर क्षेत्र में प्रवेश कर करके एक एमओयू हस्ताक्षर करके we are trying to move.
हमारे साथ Vijay Goel जी भी जुड़ गए हैं, जो कि केंद्रीय युवा और खेल मंत्रालय संभालते हैं। बहुत बहुत स्वागत है Vijay Goel जी आपका भी इस कार्यक्रम में। और क्योंकि बात आज न्यू इंडिया की चल रही है, युवाओं की चल रही है, और आप तो युवा मामले देखते हैं और साथ में खेल जो कि एक युवाओं का प्रिय सब्जेक्ट होता है, वैसे तो देश का प्रिय सब्जेक्ट खेल होता है। शुरुआत हम इससे कर लेते हैं कि इन तीन सालों में, भले ही आप अभी पिछले साल ही ज्वाइन किया आप, <laughs> लेकिन आ, क्या कुछ आप देखते हैं कि सरकार ने इस दिशा में युवाओं के साथ में और उनके सशक्तिकरण के लिए और खेलों में क्या कुछ ऐसे प्रयास किए हैं जो कि आपको लगता है कि आपकी अचीवमेंट्स हैं?
अगर आप देखेंगे तो हमारे मंत्रालय ने कोशिश की है कि देश के अंदर एक खेल का वातावरण बने जी।
जी।
अभी हमारे दो बड़े काम हैं, एक है ब्रॉड बेसिंग ऑफ स्पोर्ट्स और दूसरा है excellence in sports. Broad basing वैसे तो आप कहिए तो स्पोर्ट्स जो है वो स्टेट सब्जेक्ट है, तो स्टेट का काम है इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना, स्टेट का काम है खेलों को आगे बढ़ावा देना, पर हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट उसको पुश करती है। और दूसरा है एक्सीलेंस इन स्पोर्ट्स। अभी एक बड़ा काम हमने क्या किया है कि हम चाहते हैं कि कोई भी देश के अंदर अगर खेलना चाहता है और उसके अंदर एक क्षमता है, तो हमने एक sports ministry talent search portal हम लॉन्च करने वाले हैं। वो तैयार है, इंग्लिश हिंदी में बन चुका है, दूसरी लैंग्वेजेस में उसको हम ट्रांसलेट कर रहे हैं। उसके द्वारा अगर पूरे देश में कोई भी आठ साल या उससे बड़ी उम्र का बच्चा जो है वो अगर कोई किसी खेल के अंदर अच्छा कर, कर सकता है तो वो अपना वीडियो या बायोडाटा उसके ऊपर अपलोड कर देगा, तो हम उसको पिक कर लेंगे जी। और खाली उसको पिक नहीं कर लेंगे, पिक करके उसको साई में ट्रेनिंग देंगे या स्कॉलरशिप देंगे। और अभी हमारी योजना है हम स्कॉलरशिप भी सैकड़ों की संख्या में देंगे, और एक साल के नहीं देंगे, आठ साल के लिए देंगे। तो जैसा हमारे प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं कि अभी से ही ओलंपिक्स की तैयारी करनी चाहिए, तो हम दो हज़ार बीस, दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार अट्ठाईस की ओलंपिक्स की तैयारी के लिए इन खिलाड़ियों को सबसे ज़्यादा हम तैयार कर रहे हैं जी, कि भाई ताकि नए खिलाड़ी हमारे सामने आए। फिर दूसरा हमारा सबसे बड़ा टारगेट है प्ले फील्ड्स होनी चाहिए। आप जानते हैं आप शहरों के अंदर प्ले फील्ड्स बची नहीं है, तो हमारा सारा कंसंट्रेशन है कि कम से कम गांवों के अंदर हम जितने भी प्ले फील्ड हैं वो मनरेगा की सहायता से हम प्ले फील्ड्स को डेवलपमेंट करें, और जो प्ले फील्ड डेवलप होगी उसको फिर हम अभी एक योजना बना रहे हैं जिसके अंदर हम जिम उनको प्रोवाइड करेंगे जी। और खेलों को प्रोत्साहन देने के लिए अभी आप देखिए एक सौ उन्नीस खिलाड़ियों का सबसे बड़ा दल रियो में गया था, चाहे मेडल उतने नहीं आए हों पर एक सौ उन्नीस खिलाड़ी जाना अपने आप में एक बड़ी बात थी, चाहे उसमें था चाहे वो पैरालंपिक्स गेम्स के था। तो अब आपको देश में सबसे बड़ी उपलब्धि हमारी है, एक भी खिलाड़ी ऐसा नहीं मिलेगा जिसको कोई शिकायत हो इस बात की कि भाई उसकी कोई शिकायत थी और उसको दूर नहीं किया गया जी। फिर जहाँ भी हमारा, अगर हम एक्सीलेंस इन स्पोर्ट्स के ऊपर आएँ तो जहाँ पर भी आ, हमको लगता है कि इसको अच्छे कोच की ज़रूरत है हम कोच देते हैं, जिसको फॉरेन कोचिंग की ज़रूरत है हम फॉरेन कोच उसको प्रोवाइड करते हैं, जिसको फॉरेन में ट्रेनिंग हो उसकी फॉरेन में ट्रेनिंग है।
एक भी खिलाड़ी जो 119 गया था वो ये नहीं कह सकता कि उसको किसी इक्विपमेंट में, इंफ्रास्ट्रक्चर में या उसमें किसी में किसी तरह की कोई कमी रह गई है। अब आप आइए जी, इसके साथ साथ अब खेल जो है वो फन नहीं रह गया है, सिर्फ खेल बड़ा सीरियस गेम हो गया है।
हम्म।
उसके साथ एक फिजियो चाहिए, आप उसके साथ एक ट्रेनर चाहिए, उसके साथ आपको एक डॉक्टर चाहिए, एक साइकोलॉजिस्ट चाहिए। तो ये जो स्पोर्ट्स मेडिसिन का क्षेत्र है उसके अंदर भी हमने काफ़ी डेवलपमेंट किया है ताकि एक खिलाड़ी को सब कुछ पता चले। और अभी आपने देखा होगा अखबारों के अंदर कि जो डोपिंग है उसको हम क्रिमिनल ऑफेंस बनाने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, ताकि जो डोपिंग का बढ़ता हुआ है, अभी हमारे लिए अच्छी बात नहीं है कि भारत का इसमें तीसरा नंबर है, इसलिए हम उसके लिए सख्त उपाय जो है वो करने की कोशिश कर रहे हैं।
हाँ हाँ। जी।
तो अगर आप ये देखेंगे दूसरी तरफ से है जो जितनी अकेडमीज़ हैं, प्राइवेट अकेडमीज़ हो या जो हमारी अकेडमीज़ हैं, उनको हम सशक्त कर रहे हैं, अपने स्टेडियम्स को खोल रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसके अंदर आएँ और कॉम्पिटिशन्स के ज़रिए हम खिलाड़ियों का चयन करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बाद आप चलेंगे तो जितनी भी फेडरेशंस हैं उनको हमने कहा है कि अगले अपने तीन चार साल के अंदर अपना विज़न दीजिए कि किस तरीके से आप खिलाड़ियों को आगे चलाएंगे। आपको मालूम है कि हमारे देश के अंदर जो खेल है वो ज़्यादातर फेडरेशंस के हाथ के अंदर है। तो फेडरेशंस को हमने कहा है कि भाई वी रिस्पेक्ट योर ऑटोनॉमी, हम हम आपकी ऑटोनॉमी की रिस्पेक्ट करते हैं, पर आपकी अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। तो पिछले दिनों में आपने देखा होगा आईओए के अंदर जब दो लाइफ टाइम प्रेसिडेंट्स को अपॉइंट किया गया जो चार्जशीटेड थे, हमने तुरंत उसके ऊपर कार्रवाई की। और आज मैं ये कह सकता हूँ कि जो फेडरेशंस हैं वो जो हमारा स्पोर्ट्स डेवलपमेंट कोड है उसको फॉलो कर रहे हैं।
ओके। आ, हमारे साथ गोयल जी यहाँ पर कुछ स्पोर्ट्स पर्सन बैठे हुए हैं और खेल की पत्रकार भी बैठी हैं, आपसे सवाल करना चाहती है। सबसे पहले प्रज्ञा गिल्डियाल हमारे साथ हैं, जो कि best sports person with disabilities का अवार्ड जिनको मिल चुका है, एथलीट हैं, योगा इंस्ट्रक्टर हैं। प्रज्ञा, पूछिए अपना सवाल।
नमस्कार सर, मेरे दो सजेशंस हैं सर। एक तो ये कि मैं चाहती हूँ कि जितने भी हमारे इंडिया में स्टेडियम्स हैं, अगर हम इंक्लूजन को ध्यान रखते हुए वहाँ पे पैरा प्लेयर्स को प्रैक्टिस करने के लिए परमिशन दे सके तो बहुत अच्छा होगा। आज की डेट में कुछ गिने चुने स्टेडियम्स हैं जिसमें पैरा प्लेयर्स जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं, बाकी भी परमिशन है लेकिन उनको उतना सहयोग नहीं मिल पाता, उनको कोच नहीं मिल पाते हैं और उतना सेटअप नहीं है, वहाँ पे वॉशरूम्स अवेलेबल नहीं है, अगर हैं तो वो लॉक्ड होते हैं। दूसरा सजेशन ये है सर कि मेरा पैरा स्पोर्ट्स के लिए भी स्पोर्ट्स कोटा में जॉब्स होनी ज़रूरी है सर।
प्रज्ञा ने कभी हमें पहले ये नहीं बताया, अगर वो भी मिली होती तो मैं ये जवाब कहता कि एक भी खिलाड़ी ऐसा नहीं है जो कुछ बात को रखे हम नहीं करें।
जी।
और दूसरी बात, प्रज्ञा के सुझाव अच्छे हैं, मुझे अभी ये मालूम नहीं है कि कौन से स्टेडियम्स की वो बात कर रही हैं जिसके अंदर ये सुविधा नहीं हो।
ठीक है।
अगर कहीं पर भी पैरालंपिक्स पैरालंपिक्स का खिलाड़ी कोई भी प्रैक्टिस कर सकता है तो जाहिर तौर पर वो स्टेडियम उसके लिए खुला है, और अगर आप मेरी जानकारी में लाएंगे तो वो होगा।
हम्म। हम्म। जी।
दूसरा, आपको ये जानकर भी खुशी होगी कि गुजरात के अंदर गांधीनगर के अंदर अब हम एक सेंटर बना रहे हैं, पैरालंपिक का सेंटर बिल्कुल नया बना रहे हैं, जिसके अंदर हर तरह की एक सुविधा होगी और वो एक्सीलेंस ऑफ
अच्छा, ओके।
Centre of excellence.
स्पॉट होगा पैरालंपिक्स के लिए।
जी, हमारे साथ में यहाँ गौरव बहल हैं। रूडी जी, उनका एक सवाल रह गया था। जी गौरव बहल जी, पूछिए अपना सवाल। आप भी को फाउंडर हैं ड्रीम मेकर्स के। जी बताइए।
हमें अभी ढाई साल या तीन साल ही हुए हैं और हम लोग बहुत कुछ कर रहे हैं। <clears throat> Similarly the way technology is today, there is a push factor and a pull factor. अगर आप अपना टारगेट बना लें कि मेरे को, जैसे आपने बताया कि दस लाख हर महीने लोग आते हैं जिनको मुझे स्किल देना होता है और मैं शायद उनको नहीं दे पा रहा, तो आपको उसके अराउंड ही वर्क करना चाहिए कि मैं उन दस लाख से ज़्यादा को दे पाऊँ। आप वो सोचिए कि कैसे दे सकते हैं। आपने ये बहुत बढ़िया इनिशिएटिव लिया, मुझे सुन के बहुत खुशी हुई कि आपने कहा कि आपने सारी आर्मी के साठ हज़ार या बीस हज़ार लोगों को अपने साथ इन्वॉल्व कर लिया। मेरे ख्याल से जितनी तालियां मारते हैं इस इनिशिएटिव के लिए कम है, क्योंकि ये एक ये एक इनोवेटिव सोच है। इसी तरीके से जितने प्रोफेशनल्स हैं कंट्री में, आप उनको भी जोड़िए अपने साथ।
जी।
आप सोचिए कि कैसे जोड़ सकते हैं। जैसे कि डॉक्टरों को जोड़ा गया था पहले कि उनको हर गांव में जाके एक साल बिताना है, इसी तरीके से आप इन लाइंस के ऊपर भी सोच सकते हैं कि और कौन-कौन से प्रोफेशनल्स हैं या डिपार्टमेंट्स हैं।
ओके। हम्म
जैसे आपने बोला कि ट्रेनर्स कम हैं, तो ट्रेनर्स को कैसे बढ़ा सकते हैं।
हम्म
We are trying to put the ecosystem in place. Demand supply ka, we create a demand and we do not have the supply side for training, then we create more negativity. So we are proliferating now, the systems are in place, we are proliferating, and next two years we'll have a complete bandwidth of training across the country. And that buzz is also coming up, but we just not spend money to create a hype and do not uh, uh, give enough input. So, so we are trying to match it because it's the first initiative and it's, it's going at a very rapid pace.
ji, इधर दीजिएगा mic.
I am a trainer in hospitality sector. Sir, जैसे अभी सर ने बोला कि हम हमें हाइप क्रिएट नहीं करना, हमें ज़्यादा से ज़्यादा उनको पहले सप्लाई, हमें सप्लाई देने के लिए हमें तैयार रहना है। तो उस केस में हमें लगता है कि हमें ट्रेनिंग सेंटर्स और ओपन होने चाहिए।
That's exactly.
और सर बट एक चीज़ मेरे को जो मेरा सजेशन रहा है कि जो मैंने पढ़ा जितना जितना सीखा है, इसमें जो मिनिमम रिक्वायरमेंट जो आपने स्पेस की दी है that is three thousand square feet, and if you talk about metropolitan cities like Delhi, it is bit like थोड़ा महंगा पड़ता है।
hmm
We are trying to sort out because we do not want to create uh, riffraff centers. We want to have credibility in the setup.
hmm
So that these are the challenges which we are trying to address. Mm-hmm. But earlier the ecosystem was completely, which was unaccountable.
Yes sir,
So we are creating visibility, we are creating accountability, we are creating a system. So all this is good. And you are from the hospitality sector. You can tell very well how much एक मेहरगंज एक एक हमारे बुटीक होटल है राजस्थान में जोधपुर के पास, और वहाँ जब मैं रह रहा था वो हमारे मित्र का है, it's called Mehrganj, बारह रूम का प्रॉपर्टी है।
yes
और जो बच्चे कमरे में आते थे तो मैं समझता था पूरी अंग्रेजी बोलते थे। How was the day sir, how is the morning sir, how. मैंने सोचा अंग्रेजी में बात को, पता चला वो तीस सेंटेंस जानता है और वो इतनी अच्छी तरीके से बोल रहा था। और sir do you have anything for the laundry sir? तो मुझे देखिए ये हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में अगर भारत के बच्चों को अच्छी, आज क्रूज लाइनर्स पर हम जाते हैं और अगर 5000 लोगों का जहाज है जिसमें 2000 कर्मचारी हैं और 3000 टूरिस्ट हैं, 2000 में अगर सैंपल साइजिंग कीजिए हर सौ बच्चे को तो पंचानवे मलेशिया से, इंडोनेशिया से, थाईलैंड से, सिंगापुर से होंगे, पांच होंगे भारत से।
सिक्योरिटी में, हाउसकीपिंग में, शेफ में, हम लोगों ने इकोसिस्टम नहीं बनाया। And I think we are moving in that direction in a very big way and we will be able to address this challenges.
जी, और अगला सवाल विजय जी आपके लिए, नीरू यहाँ पे हमारे साथ है, नीरू भाटिया जो कि डेप्यूटी ब्यूरो चीफ हैं, द वीक से आती हैं। जी पूछिए नीरू जी अपना सवाल।
आपने फेडरेशंस की अकाउंटेबिलिटी की बात की, लेकिन जो बहुत ज़रूरत है एक चीज़ की, प्रोफेशनलाइजेशन चाहिए फेडरेशंस में भी और स्पोर्ट्स में भी। हाई परफॉर्मेंस मैनेजर्स चाहिए, सीईओ चाहिए जो अकाउंटेबल हों। तो uh, उसके लिए क्या किया जा रहा है? क्योंकि ये फेडरेशंस चाहेंगी नहीं कि कंट्रोल अपने हाथ से किसी प्रोफेशनल सेटअप को दें।
नीरू चाहती है जो हमने तय किया है उसको अभी से बता दें हम। <laughs> तो दरअसल इस इसकी ज़रूरत हमको भी बहुत लगती है अभी। पर आप जानते हैं अभी तक का सिस्टम ये था कि जो फेडरेशंस थी उस पर बहुत से लोग बहुत सालों से काबिज थे जी। तो पिछले दिनों के अंदर जो हमने कोड बनाया उसमें एक एज लिमिट बनाई, टेन्योर लिमिट बनाई। तो अभी आप देखेंगे कि जब हमारा कोड जो है रिवाइज होकर आएगा तो उस कोड के अंदर वो सब चीज़ें एड्रेस होंगी जिनकी आप बात कर रहे हैं जी। हम भी चाहते हैं बहुत सारे यूके यूएसए के अंदर जहाँ मॉडल हैं उसके अंदर सीईओ जो हैं वो प्रोफेशनल्स उसके अंदर हैं। तो हमारे अंदर भी हम भी हम भी ये कोशिश कर रहे हैं कि ये जो फेडरेशन है इसमें खिलाड़ियों का अच्छा पार्टिसिपेशन हो। हम ये कोशिश कर रहे हैं इसमें प्रोफेशनलिज्म आए। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि ये लोग अपने टारगेट्स तय करें। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि ये लोग टाइमली अपने कॉम्पिटिशन्स और ये सब कराएं। तो जिस प्रोफेशनलिज्म की हम आप बात कर रहे हैं उसमें हम ऑलरेडी आगे बढ़ चुके हैं और मैं समझता हूँ महीने भर में आपको उसके परिणाम देखने को मिल जाएंगे।
जी, और कार्यक्रम में हम आगे बढ़ेंगे डायलॉग एट डीडी न्यूज़, लेकिन उससे पहले वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का। जनता जनार्दन के सवाल कुछ और भी हैं Vijay Goel जी से, आप देखते रहिए डीडी न्यूज़ पर हमारा विशेष कार्यक्रम।
स्वच्छ पानी तो आपने पी लिया, लेकिन यहां स्वच्छता रखना किसकी जिम्मेदारी है? चिप्स तो इन्होंने खाया, पर यह खाली पैकेट किसकी जिम्मेदारी है? सही सामान तो मिल गया और खाली पैकेट, यह किसकी जिम्मेदारी है? समझदार ग्राहक न सिर्फ सही सामान खरीदता है बल्कि अपने कचरे का सही निपटान भी करता है। आप भी समझदार ग्राहक बनिए और स्वच्छ भारत का सपना सच कीजिए।
प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना ने हम गांव वालों के लिए तरक्की के रास्ते खोल दिए।
सड़क के गड्ढों की फोटो खींच रहे हो, कोई खास बात है क्या?
अरे काका, मेरे मोबाइल फोन में मेरी सड़क ऐप है जिससे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क से जुड़ी कोई भी जानकारी सरकार तक भेजी जा सकती है। सड़क से जुड़े सुझाव या शिकायत पर सरकार वाजिब कार्यवाही करती है।
प्रधानमंत्री ग्राम सड़क से जुड़ी कोई भी बात, मेरी सड़क एंड्रॉइड ऐप अब हर पल मेरे साथ।
मेरे गांव की लड़की रानी है ना, वो इस साल छठी में पहुंच गई।
और वो बबलू कितना बीमार रहता था बचपन में।
माँ बाप भले ही भूल जाएं, पर मैं नहीं भूलती कौन सा टीका लग चुका है, कौन सा टीका लगना है। अगर आपके परिवार में भी किसी बच्चे का टीकाकरण छूटा हुआ है तो मिशन इंद्रधनुष दे रहा है आपको एक और मौका। अधिक जानकारी के लिए निकट के स्वास्थ्य केंद्र, आशा दीदी या एएनएम बहन जी से संपर्क करें।
जिंदगी इंद्रधनुष बनाए।
सरिता जी, इन दिनों आप अपने खान पान का ध्यान तो रखती हैं ना? अरे ये क्या, भोजन में साधारण नमक, आयोडीन युक्त नमक का इस्तेमाल करें। आपके शरीर में आयोडीन की कमी से आपका शिशु शारीरिक और मानसिक रूप से कमजोर हो सकता है। आयोडीन नमक इन सारी परेशानियों से आपको बचा सकता है। ये नमक बाजार में आसानी से उपलब्ध है। बच्चों को हंसता खेलता बचपन दें, अपनी संतान का भविष्य संवारें।
सवारी जिंदगी चुटकी भर नमक, आयोडीन नमक।
प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना ने हम गांव वालों के लिए तरक्की के रास्ते खोल दिए।
सड़क के गड्ढों की फोटो खींच रहे हो, कोई खास बात है क्या?
अरे काका, मेरे मोबाइल फोन में मेरी सड़क ऐप है, जिससे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क से जुड़ी कोई भी जानकारी सरकार तक भेजी जा सकती है। सड़क से जुड़े सुझाव या शिकायत पर सरकार वाजिब कार्यवाही करती है।
प्रधानमंत्री ग्राम सड़क से जुड़ी कोई भी बात, मेरी सड़क एंड्रॉयड ऐप अब हर पल मेरे साथ।
और एक बार फिर से आपका स्वागत है। आप इस समय हमारा ये विशेष कार्यक्रम देख रहे हैं, तीन साल मोदी सरकार, जिसमें हम डायलॉग कर रहे हैं यहाँ पर और सीधे आ, मंत्री जी से सवाल पूछ रहे हैं। इस समय हमारे साथ Vijay Goel जी मौजूद हैं, जो कि केंद्रीय खेल और युवा मामलों के मंत्री हैं। आ, गोयल जी, हम एक स्पोर्टिंग नेशन बनने की तरफ आ, हमेशा कोशिश करते हैं, लेकिन उसमें सफलता नहीं हमें मिलती। कौन सी ऐसी चुनौतियां आपके सामने आपको लगता है रही हैं जिसकी वजह से हम ये काम नहीं कर पा रहे हैं और अब इसके लिए तैयारी चल रही है?
देखिए, पचास साल के अंदर खेलों के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया। सरकारों ने भी इसको ज़्यादा महत्व नहीं दिया। अगर आप बजट्स के लेवल पर देखेंगे या आप देखेंगे कि खेलों को एजुकेशन के साथ जोड़ा जाए तो मैं समझता हूँ इसके बहुत सारे कारण रहे हैं जी।
हम्म हम्म हम्म
पहला कारण यह है कि खेलों का पहले एक एक कल्चर दोबारा से विकसित करने की ज़रूरत है। हम लोग तो गली मोहल्ले में खेल लेते थे, अब आजकल गलियों के अंदर कारें खेलती हैं जी।
हम्म जगह ही नहीं है। हम्म
पहले माँ कहती थी बच्चे को कब आएगा तू, यानी कब खेल कब आएगा तू, इतनी देर हो गई है।
हम्म हाँ, सही बात है।
अब माँ कहती है कब जाएगा तू, यानी कि खेल नहीं रहे। तो इसके लिए माता पिताओं का बड़ा भारी रोल है कि वो अपने बच्चों को सिर्फ ये ना देखें कि खेल के अंदर अगर कैरियर नहीं है, क्योंकि खेल का संबंध फिटनेस से है, खेल का संबंध हेल्थ से है, खेल का संबंध फिजिकल और मेंटल दोनों चीज़ों से है। अगर हम खेलते हैं तो हमारे हेल्थ का जो बजट है वो बहुत कम हो जाएगा और हेल्थ के बजट को हम इधर ट्रांसफ़र कर सकते हैं जी। तो इसलिए एक तो माता पिता को भी देना है। दूसरा, पहले हमको स्कूलों से बड़े खिलाड़ी मिलते थे जी, अब हमने देखा है कि स्कूल के अंदर भी उतनी ज़्यादा या तो सुविधाएं नहीं हैं या बच्चे खेल नहीं रहे हैं। तो अब हम सारा ध्यान इस बात पे लगा रहे हैं कि जो हमारी एचआरडी मिनिस्ट्री है वो खेल को करिकुलम का एक पार्ट बनाए, चाहे तो कंपलसरी करे, नहीं तो कम से कम पीरियड्स कंपलसरी करे और कम से कम खेल के नंबर भी जुड़ें जब उसको आगे एडमिशन लेना हो तो जी। इसी तरीके से जैसे अब इस इस बार हम फीफा फुटबॉल कर रहे हैं तो हम एक तरह से चाहते हैं फुटबॉल का बुखार हो। फुटबॉल वर्ल्ड के अंदर सबसे पॉपुलर गेम है, हमारे देश में भी क्रिकेट के बाद देखें तो सबसे ज़्यादा फुटबॉल पॉपुलर है। तो हमारा अभी फीफा अंडर 17 जो वर्ल्ड कप है उसमें मिशन ये है कि पंद्रह हज़ार स्कूल्स को हम टच करेंगे और करीब मिशन 11 मिलियन के अंदर 11 मिलियन बच्चों तक हम जाएंगे। तो एक पूरा जो खेल का एटमॉस्फेयर, कल्चर कहिए उसको, एक तो वो बनाने की तो आ रहा है। जहाँ तक एक्सीलेंस इन स्पोर्ट्स की बात है कि भाई हमारे जो खिलाड़ी हैं जो कि हमारे मेडल्स प्रोबेबल्स हैं, तो जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी काफ़ी अभी खेलों को काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं। पिछले साल के अंदर हमारा बजट भी करीब थर्टी फोर्टी परसेंट बजट भी बढ़ा है। तो उसके अंतर्गत हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारे खिलाड़ियों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं मिलें और बढ़िया से बढ़िया उनको ट्रेनिंग मिले।
बिल्कुल। जी।
तो आगे आने वाले आप देखेंगे Asian Games, Commonwealth Games, Olympic Games के अंदर आपको उसके परिणाम देखने को मिलेंगे कि भी हमारे खिलाड़ियों ने अच्छी मेहनत की है, उनको सारी सुविधाएं मिली हैं।
हम्म।
तो ये सब होगा तो होगा। अब हम खेल को ये भी कोशिश कर रहे हैं कि वो स्टेट लिस्ट से उठकर स्पोर्ट्स जो है वो कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर आ जाए, तो उसके लिए सभी स्टेक होल्डर से हम बातचीत कर रहे हैं और मुझे लगता है अगले पार्लियामेंट सेशन तक वो कॉन्करेंट लिस्ट में आएगा तो और भी ज़्यादा खेल को इंपॉर्टेंस मिलेगी।
जी। हम्म। जी, और विजय जी हमारे साथ खिलाड़ी भी यहाँ पे जुड़े हुए हैं, हमारे साथ विशाल उप्पल जी हैं, टेनिस प्लेयर। जी विशाल जी पूछिए, आपका क्या सवाल है?
सरकार एक पोर्टल लॉन्च कर रही है जिसमें युवा खिलाड़ी अपना you know curriculum विटे देख, अपना बायोडाटा भेज सकते हैं और फिर उनको पिक करा जाएगा। मेरा सवाल ये है कि सरकार कैसी नीति बता बना रही है जिससे कि जो डिज़र्विंग बच्चे हैं उन्हें ये सपोर्ट मिले, ना कि जो सिफारशी बच्चे हैं। Because हम लोग जब बड़े होकर आए हैं, खेल कर आए हैं, हमने ज़्यादातर यही देखा कि जिसकी सिफारिश है उसको सपोर्ट मिलता है और जो डिज़र्विंग है उसको आज तक कोई सपोर्ट नहीं मिलता।
हम्म।
तो मेरा सवाल ये है कि ये ट्रांसपेरेंसी कैसे होएगी, और मेरा एक सजेशन ये है कि क्या सरकार finance sports ministry finance ministry के साथ मिलकर एक प्रपोजल ला सकती है जहाँ पे एक कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ एक कॉर्पोरेट स्पोर्ट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हो, जो जो कॉर्पोरेट्स ओलंपिक स्पोर्ट्स को बढ़ावा देते हैं, स्पॉन्सरशिप देते हैं, उनको कुछ टैक्स बेनिफिट मिले, टैक्स ब्रेक मिले।
हम्म। बिल्कुल।
को ये समझना चाहिए कि हमारे जो खेल हैं वो ज़्यादातर फेडरेशंस के हाथ में है जी। फेडरेशंस ही कंपटीशन कराती है, फेडरेशन ही टीम का सिलेक्शन करती है, फेडरेशन ही टीम को बाहर भेजती है, फेडरेशन ही टीम के साथ जो डॉक्टर वॉक्टर्स सपोर्टिव होते हैं उनको भेजती है। तो कई बार जो शिकायतें होती हैं वो ज़्यादातर स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के लिए नहीं होती हैं, वो फेडरेशंस के लिए होती हैं। तो अभी हमने एक चेक किया है कि जब फेडरेशंस जब फेडरेशंस टीमों का सिलेक्शन करेगी, जैसा आपने कहा कि कोई सिफारिशी ना हो, तो हमारे भी मंत्रालय का एक ऑब्जर्वर उसके अंदर रहेगा जी, ताकि किसी को भी कोई शिकायत हो, एक तो वो दूर हो सके और दूसरा ऑब्जर्वर भी देखता रहेगा भी खिलाड़ियों का चयन ठीक तरह से हो रहा है या नहीं हो रहा है जी। और दूसरा यह है, अभी कॉरपोरेट आगे आ रहा है। पिछले दिनों के अंदर हमने सभी पीएसयूज़ की मीटिंग की थी ताकि सीएसआर फंड भी सबसे ज़्यादा आए।
हम्म।
अभी हम इंडिविजुअल जो बड़े कॉरपोरेट हैं उनसे हम बात कर रहे हैं।
हमारे साथ में कुछ और लोग हैं जो अपना सवाल करेंगे पीछे। जी पूछिए अपना सवाल।
मैं भी एक एथलीट हूँ जो कि जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में मैं कोचिंग करता हूँ। बट वहाँ पर लेता हूँ कोचिंग ले रहा हूँ।
कोचिंग करता हूँ या लेता हूँ? अच्छा हाँ।
हम्म।
तो वहाँ पर मैं ट्रेनिंग करता था। तो मेरे को लगा कि यहाँ पर जो गवर्नमेंट सेक्टर होते हैं, मुझे लगा कि यहाँ पर अच्छा नहीं है, सही में अच्छा नहीं था। वहाँ पर जो टॉयलेट वॉयलेट होते हैं वो बंद होते हैं।
मतलब सुविधाओं का अभाव है आप बता रहे हैं,
यस।
देखिए हमारे हमारे देश में स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है।
फैसिलिटीज की कमी, ये सवाल कर रहे
जैसा मैंने आपको बताया कि स्पोर्ट्स स्टेट सब्जेक्ट है जी, तो अभी आप स्टेट्स की ये ज़्यादा जिम्मेदारी है इंफ्रास्ट्रक्चर को खड़ा करना। फिर भी जहाँ जहाँ से हमको किसी प्रकार की भी कोई शिकायत मिलती है, अब जैसे जो हमारे स्टेडियम्स हैं उसके अंदर हम एक रेगुलर वॉच कर रहे हैं।
हैं।
मैं खुद भी अभी साई के हमारे सौ से सेंटर दिल्ली के अंदर ज़्यादा हैं, उनके अंदर विजिट कर रहा हूँ और देख रहा हूँ कि भाई हर खिलाड़ी को कोई ना कोई, हर खिलाड़ी को जो सुविधा चाहिए वो उसको मिले।
हम्म।
बाकी आप अगर ये कहें कि सारे देश के अंदर स्पोर्ट्स का इंफ्रास्ट्रक्चर हो जाए तो वो तो स्कूल के माध्यम से होगा, वो कॉलेजों के माध्यम से होगा, और वो अभी हम एक कोशिश कर रहे हैं कम्युनिटी कोचेस कीजिए।
हाँ।
तो जो हमारे पुराने खिलाड़ी हैं, जो हमारे पुराने खिलाड़ी हैं, द्रोणाचार्य हैं, अर्जुन अवार्डीज हैं, ओलंपिक प्लेयर्स हैं, नेशनल प्लेयर्स हैं और अच्छा खेलते रहे हैं, हम उनको अब ये कह रहे हैं, हम इनको ये कोशिश कर रहे हैं कि उनको डिप्लोमा कराएं कोचिंग के अंदर ताकि वो कोच बने जी।
हम्म।
और अभी हमारी एक स्कीम आ रही है जिसके अंदर हम कम्युनिटी कोचिंग यानी ज़्यादा से ज़्यादा हम कोचेस को प्रोवाइड करेंगे ताकि किसी को भी कहीं पर खेलना है तो उसको कोच की व्यवस्था की जा सके जी।
जी, अक्सर जैसे कि अभी खेलोगे खिलोगे नाम से प्रधानमंत्री ने ये जो कॉइन किया है, लेकिन हमने देखा है कई बार कुछ खिलाड़ी होते हैं नेशनल लेवल पे खेले होते हैं, लेकिन उसके बाद वो कहीं गुमनाम हो जाते हैं, आगे नहीं बढ़ पाते। ऐसे लोगों को आगे लाने के लिए और उनको प्रोत्साहन देने के लिए आप लोग क्या कुछ किए इन तीन सालों में?
नहीं नहीं, एक तो मैंने आपको यही बताया कि एक खिलाड़ी की भी एक उम्र है कि वो कितने टाइम तक कॉम्पिटिटिव खेल सकता है, तो इसलिए हमने कहा है कि वो जब तक खेलता है वो खेलेगा, नहीं तो उसके बाद अगर वो खेलों से जुड़ा रहना चाहता है तो कोचिंग को भी वो वो कर सकता है, वो वो अपना सकता है।
अपना सकता है।
या फिर आप समझिए कि बहुत सारे लोग प्राइवेट अकेडमीज़ भी अपनी स्टार्ट कर रहे हैं।
हम्म।
अभी आपने देखा होगा पीटी उषा की है, प्रकाश पादुकोण की है, मैरी कॉम की है और अश्विनी नचप्पा की है। ये सब लोग अपनी प्राइवेट अकेडमीज़ खोल रहे हैं और इन सब जितनी भी प्राइवेट अकेडमीज़ है इनको हमारी सरकार की बहुत बड़ी सपोर्ट भी है। ये समझिए कि केवल वो अपने दम पे नहीं है, हमारी सरकार भी उनको लगातार सपोर्ट कर रही है। और अभी भी हम ये welcome कर रहे हैं कि जो लोग एकेडमी खोलना चाहें या जो लोग हमारे साथ पीपीपी मॉडल के ऊपर कोई ये टाई अप करना चाहें तो हमारा मंत्रालय उसके लिए स्वागत करेगा। जी
जी अच्छा विजय जी, एक बात बताइए, आप तो युवा मामले भी देखते हैं और युवाओं को आपस में ख़ासतौर से आदान प्रदान के जो कार्यक्रम होते हैं और तमाम तरह की जो सुविधाएं युवाओं को मिलनी चाहिए, मौका मिलना चाहिए, प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए, उसके लिए विशेष तौर पर आपका मंत्रालय क्या कुछ कर रहा है?
देखिए, जिस देश में पैंसठ प्रतिशत पॉपुलेशन जो है वो युवा हो, आप तो आप समझिए कि एक बहुत बड़ी हमारे लिए चुनौती है।
हम्म। जी।
जब मैं यहाँ पर ज्वाइन किया था तो हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा जो आ, केंद्र है वो है नेहरू युवा केंद्र है, जिसके माध्यम से हम युवाओं के अंदर बहुत सारी गतिविधियों को हम करते हैं और उनको एक मौका देते हैं।
हम्म जी
तो जब मैं आया था तो मुझे कहा था अभी तीन लाख क्लब्स हैं और करीब अस्सी लाख इसके मेंबर हैं।
बिल्कुल। हम्म
तो मुझे ऐसा लगा नहीं कि भाई इनमें से बहुत सारे लोग पंद्रह से उनतीस साल की उम्र से ऊपर हो गए होंगे। तो मैंने उनके री रजिस्ट्रेशन के लिए दोबारा से कहा, तो अब वो डेढ़ लाख क्लब हुए हैं, ताकि ऊपर वाली एज वाले लोग चले गए हैं।
हम्म अच्छा। हम्म
अब उनके अंदर जो हम गतिविधि कर रहे हैं उनको हम स्पोर्ट्स से जोड़ते हैं, उनको हम यूथ पार्लियामेंट से जोड़ते हैं, उनको हम यूथ एक्सचेंज से प्रोग्राम करते हैं। और अभी हमारे प्रधानमंत्री जी ने एक बहुत ही अच्छा कार्यक्रम दिया है, शायद आप में से बहुत से लोगों को मालूम होगा, एक भारत श्रेष्ठ भारत।
हम्म
इसके अंदर एक स्टेट का दूसरे स्टेट के साथ एमओयू साइन होता है, यानी हरियाणा का हो गया तेलंगाना से, तो तेलंगाना के बच्चे जो हैं वो हरियाणा से आएंगे। वैसे ये एमओयू एक देश से दूसरे देश के साइन होते थे, तो इसमें तेलंगाना के बच्चे हरियाणा से आएंगे, हरियाणा के बच्चे तेलंगाना में जाएंगे।
अच्छा।
वो पचास लाइनें हरियाणवी की सीखेंगे, वो उधर उसकी तेलंगाना की भाषा की सीखेंगे, वो उनका कल्चर, पहनावा, संस्कृति ये सब देखेंगे, वो इनकी देखेंगे। तो ये एक बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है जिसका लगभग सत्रह एम ओ यू उसके अंदर साइन हो चुके हैं। तो एक स्टेट के बच्चे दूसरे जाएंगे। इसके अलावा हमारे बच्चे विदेश भी जाते हैं और विदेशों से बच्चे इधर भी आते हैं यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम के अंदर। तो ऐसे हम एक नेहरू युवा केंद्र के माध्यम से प्रोग्राम करते हैं। दूसरा हमारा सेंटर है Bharat scout and guides, Hindustan scout and guides, ये दूसरा हमारा है। तीसरा हमारा एनएसएस का बहुत बड़ा प्रोग्राम है। इन सब को हम दोबारा से एक तरह से रिवैम्प कर रहे हैं ताकि ताकि उनमें एक नई ऊर्जा का वो हो। और अब हम स्लम्स के अंदर भी जो इतना बड़ी संख्या के अंदर यूथ है उसके अंदर हम एक कार्यक्रम लेके जा रहे हैं जिसमें यूथ हमारे साथ मिलकर स्लम्स को अडॉप्ट करेंगे और फिर प्रधानमंत्री जी के जितने भी इनिशिएटिव्स हैं, चाहे वो स्वच्छता अभियान है या वो डिजिटल इंडिया है या मोबाइल ऐप है, इस सारे का प्रचार और प्रसार करेंगे। तो मैं समझता हूँ ज़्यादातर देश का जो यूथ है वो आगे बढ़ के काम करना चाहता है। हमारे देश के अंदर मोटिवेटर्स की ज़रूरत है। अगर मोटिवेटर्स होंगे तो हम बहुत सारे यूथ को अलग-अलग कामों के अंदर अलग-अलग गतिविधियों में जोड़ सकते हैं।
जी। जी विजय जी, यहाँ पे हमारे साथ मीनाक्षी जी बैठी हैं, अपना सवाल करना चाहती हैं। जी अच्छा, आप करना चाहती हैं, आप करिए। जी करिए।
लड़कियां के लिए कौन से ऐसे स्पेशल प्रोग्राम्स हैं जो आप you know encourage कर रहे हैं स्पोर्ट्स के?
लड़कियों लड़कियां तो खुद ही सबसे ज़्यादा इनकरेज हो रही हैं। आप देखिए जितने भी मेडल्स आए हैं वो ज़्यादातर जो हैं हमारे महिलाओं ने पदक जीते हैं। इसलिए हमारी हमारी कोशिश यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो महिलाएं इसमें पार्टिसिपेट करें और उनको ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योरिटी भी हो। पिछली बार अभी हमने एक कमेटी भी बनाई है ताकि जो जो हॉस्टल्स के अंदर हमारी लड़कियां हैं उनको किसी भी तरह की कोई परेशानी हो तो उसके लिए कमेटी बनाई है, वो उसको बता सकते हैं। फिर हमारी कोशिश ये है कि जहाँ जहाँ हमारी वीमेंस टीम छोटी छोटी भी बनती हैं तो वहाँ हम वीमेन कोच देने की कोशिश करते हैं ताकि वो खुलकर और खेल सकें और किसी प्रकार की उनकी शिकायत नहीं रहे।
जी। जी।
तो हम मोटिवेट करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा को। और आजकल तो माँ बाप भी मोटिवेट करने लग गए हैं कि भाई लड़कियां भी बाहर निकलें और स्पोर्ट्स के अंदर आगे आएँ।
मोटिवेट कर रहे हैं बिल्कुल, स्पोर्ट्स में आगे आए लड़कियां, बिल्कुल ठीक। पृथा जी सवाल करना चाह रही हैं, छोटा छोटा दो सवाल यहाँ से।
हाँ जी, अभी थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री जी का, उनके उनके साथ बातचीत कर रहे थे। तो एक तो इसमें बहुत सारी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी है स्पोर्ट्स में, तो ये प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना में अभी भी स्पोर्ट्स का कोई भी कोर्स अभी तक लागू नहीं हुआ है।
हम्म, बिल्कुल
मेरे को लगता है आप दोनों इसमें कोलैबोरेशन वो होना चाहिए। और दूसरा है नेहरू युवा केंद्र बहुत ही एक सशक्त एक ग्रुप है जिसका भी हम स्किलिंग के उसमें भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये जो यूथ की क्या एस्पिरेशंस है, क्या महत्वाकांक्षा है, वो अगर एक इंस्टीट्यूशनल लेवल से वो टाई अप हो जाए तो हम लोग जुड़ते हैं क्योंकि हम इस क्षेत्र में काम करते हैं, तो वो भी काफ़ी फ़ायदेमंद होगा।
जी, मेरे ख्याल इधर भी माइक दीजिए, फिर एक साथ ही जवाब ले लेंगे।
नहीं नहीं,
हाँ बोलिए, पूछिए।
लोगों को नहीं पता चलता जितनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ आज हमारी गवर्नमेंट दे रही है और जितना सब कुछ कर रही है, लोगों को बहुत ही मुश्किल है। उसका प्रचार जो है एडवर्टीज़मेंट मुझे लगता है ज़्यादा उसमें आपकी ज़रूरत है कि ज़्यादा उसको एडवर्टाइज़ करें और लोगों को पता चले कि हम क्या कर रहे हैं और हम कैसे इससे फ़ायदा उठा सकते हैं।
जी विजय जी।
दो पोर्टल आ, हम पोर्टल और ऐप बनाने जा रहे हैं। जैसे अभी मैंने DDA, MCD, NDMC, sports ministry, railway, इन सब लोगों को मीटिंग में बुलाया था और उनसे कहा भी दिल्ली के अंदर जिस जिस के स्टेडियम्स हैं क्यों ना हम सब क्लब हो जाएं जाके। अभी हमें एमसीडी का नहीं पता, एमसीडी को डीडीए का नहीं पता, तो हम एक अभी बुकलेट निकालेंगे, फिर उसको वेबसाइट पे डालेंगे कि भाई सारे जितने स्टेडियम्स हैं, एक दिल्ली का उदाहरण दे रहा हूँ, वो देश में हो सकता है कि सारे स्टेडियम्स जो हैं उसके बारे में सबको पता हो, फिर ये पता हो कि किस स्टेडियम्स में क्या फैसिलिटीज़ हैं, फिर ये पता हो कि कौन से स्टेडियम्स में कौन सा स्लॉट खाली है जिसके अंदर आप जाके खेल सकते हैं, मनोरंजन के लिए या प्रैक्टिस करने के लिए खेल सकते हैं। तो इस तरीके से हम बना रहे हैं। दूसरी तरह से अभी स्पोर्ट्स स्टार वाले आ, मुझे मिले थे, मैंने उनको कहा था कि आप हमारे लिए एक पोर्टल लॉन्च करिए कि पूरे देश के अंदर कब किस स्टेडियम में कौन सा मैच हो रहा है, तो अगर आपको देखना है किस टाइम में हो रहा है तो जैसे वो बुक माई शो होता है तो ऐसा ही उसके ऊपर डल जाए और आप अपना अगर उस पर टिकट है तो उस पर टिकट ले सकें, नहीं तो एटलीस्ट आपको इन्फॉर्मेशन ले सकें।
हम्म,
तो आप जानते हैं थोड़ा इसके अंदर टाइम लगेगा क्योंकि पोर्टल बनने के अंदर भी एक कई महीने का टाइम लग जाता है, पर पर उससे उससे वो हो जाएगा।
बिल्कुल। और स्किलिंग की जो बात की विजय जी, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है।
तो स्किल वाली बात इनको आ, मंत्री जी से करनी चाहिए थी। मंत्री जी और हमारी दो बार बात हुई है और आपके सुझाव पर हम अमल करने वाले हैं।
जी जी विजय जी, चलते चलते आ, तीन साल तो अब बस निकलना ही चाहते हैं, लेकिन आगे काफ़ी कुछ हमें रास्ता तय करना है, उसके लिए किस तरह से तैयारी कर रहे हैं आप युवा मामलों में भी और खेल में भी?
देखिए, एक बात समझिए, सब कुछ सरकार नहीं कर सकती, ये हम सबको समझना चाहिए जाके जी। अब जनता को इसमें भागीदार होना पड़ेगा हर चीज़ के अंदर, और बहुत सारी चीज़ें पीपीपी मॉडल के ऊपर होंगी जी। आज आप मुझे इंफ्रास्ट्रक्चर स्पोर्ट्स का कहें तो मैं जितना मर्जी खड़ा कर सकता हूँ। मेरे को सबसे बड़ी समस्या ये है उस इंफ्रास्ट्रक्चर को मुझे फिर मेंटेन भी करना है जी, उस मेंटेन का बहुत बड़ा खर्चा है। तो इसीलिए हमारा ये है कि हम चाहते हैं कि जो खेलो इंडिया है, और प्रधानमंत्री ने जैसा कहा खेलोगे तो खिलोगे,
हम्म।
तो हम ये चाहते हैं कि पूरे देश के अंदर खेल विकसित हो, और उसमें भी सबसे ज़्यादा हम चाहते हैं खेल गाँवों में और ट्राइबल एरियाज़ के अंदर हों, क्योंकि सबसे ज़्यादा खिलाड़ी जो हैं हमको ट्राइबल एरियाज़ और गाँवों से मिलते हैं।
बिल्कुल।
तो इसलिए हमने अभी पिछले दिनों स्टेट स्पोर्ट्स मिनिस्टर्स की मीटिंग बुलाई थी, उनसे पूछा था कि हर स्टेट के अंदर दो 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 एक खेल ऐसे होने चाहिए जिनके अंदर वो एक्सेल करे जाके जी।
हम्म।
इसी तरीके से 20 यूनिवर्सिटीज़ को हम आइडेंटिफाइड कर रहे हैं कि जिनको हम स्पोर्ट्स हब बनाएंगे पूरे देश के अंदर ही। और फिर हम ये कोशिश करेंगे कि अभी तक जो स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटीज़ के टूर्नामेंट या मैच होते थे वो उतने ज़्यादा विस्तार से नहीं हो सकते थे। तो अभी हमारे देश में 500 यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ में खेलों का प्रचार प्रसार हो, वहाँ से हमको ज़्यादा से ज़्यादा खिलाड़ी मिलें, इसके लिए हम अब बात कर रहे हैं।
जी, और हमारी शुभकामनाएं आपके साथ रहेंगी क्योंकि इसी से देश आगे बढ़ेगा और हमारे युवा आगे बढ़ेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए और डायलॉग विद डीडी में शिरकत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
और हमारे दर्शकों का भी बहुत बहुत शुक्रिया, इस कार्यक्रम में आपने अपने सवाल पूछे, बहुत बहुत धन्यवाद। और इसके साथ ही हमारा ये विशेष कार्यक्रम हम यहीं खत्म करते हैं। आप देखते रहिए डीडी न्यूज़। नमस्कार।